नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों बात करने वाले हैं SSC CGL 2023 के कट ऑफ के बारे में। मेरे भाई इसका जो कट ऑफ है टीयर वन का कितना रह सकता है, तो इसके बारे में विस्तार पूर्वक से बताने वाले हैं। अगर आपको लगता है कि सर आप कुछ भी बता देंगे तो ऐसा नहीं है मेरे भाई, सारी चीज़ों का एनालिसिस करके जो कट ऑफ हमने निकाला है और वही आप तक शेयर करने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चलने वाला है कि टीयर वन का जो परिणाम है कब तक जारी किया जा सकता है, इसका कट ऑफ कितना रह सकता है और टीयर टू में कितने कैंडिडेट्स जाने वाले हैं, ठीक है। तो सारी चीज़ों को विस्तार से बताएंगे, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, ठीक है। आइए समझते हैं विस्तार से। भाई अगर हम बात करें SSC CGL के बारे में, तो भाई आपको भी पता है इसमें जो टोटल पोस्ट आपके निकाले गए थे, इसको जो संख्या है दोस्तों पचहत्तर सौ है, ठीक है। पचहत्तर सौ पर आपकी ये जो भर्ती है निकाली गई थी। फिर बाद में सुनने में आया कि इसका जो वैकेंसी है कुछ बढ़ा है, अब बढ़कर हो गया है चौरासी सौ चालीस, ठीक है। चौरासी सौ चालीस अब हो चुका है दोस्तों, और आगे कुछ और बढ़ने की उम्मीद, ऐसा उम्मीद जताया जा रहा है, ठीक है। अभी बढ़ा नहीं है दोस्तों, चौरासी चौरासी सौ चालीस पर रुका हुआ है, लेकिन उम्मीद ऐसा जताया जा रहा है कि आगे भी इसका जो वैकेंसी है बढ़ सकता है। भाई अगर हम बात करें कि आ, कितने गुना कैंडिडेट्स आपके जाने वाले हैं टीयर टू में, तो देखिए दोस्तों ऐसा है कि आपके जो संख्या है चौरासी हज़ार चालीस, ठीक है, तो इसमें आप गुना दस कर लीजिए, क्योंकि भाई दस गुना कैंडिडेट्स आपके जाने वाले हैं टीयर टू एग्ज़ाम में, ठीक है। टीयर टू एग्ज़ाम में दस गुना कैंडिडेट्स को लिया जाएगा दोस्तों। मान कर चलिए कि जो भी आपके बन रहे हैं अस्सी पचासी हज़ार जो भी बन रहे हैं, ठीक है, तो अस्सी पचासी हज़ार आपके जो है कैंडिडेट्स जाने वाले हैं टीयर टू में। तो भाई इस भाई अगर बात किया जाए इसके एग्ज़ाम डेट को लेकर, तो आपको भी पता है इसका जो एग्ज़ाम है सीजीएल का चौदह जुलाई से, ठीक है, चौदह जुलाई से सत्ताईस जुलाई तक आपका जो ये एग्ज़ाम है दोस्तों, इसके इसको जो है अलग अलग शिफ्टों में विभिन्न केंद्रों पर इसको सफलतापूर्वक आयोजित करवाया गया है, ठीक है। तो भाई बहुत से शिफ्ट ऐसे होंगे जिसमें काफ़ी टफ लेवल के प्रश्न आपको देखने को मिले होंगे। तो ऐसे में अगर बात किया जाए नॉर्मलाइजेशन की, तो भैया नॉर्मलाइजेशन तो आपका होगा ही होगा, ठीक है। अगर बात किया जाए दोस्तों नॉर्मलाइजेशन की, तो आपका जो नॉर्मलाइजेशन है ये तो होगा ही होगा। इतना मान कर चल चलिए दोस्तों कि जिस शिफ्ट में कुछ ज़्यादा ही टफ लेवल के प्रश्न आपको देखने को मिले होंगे, तो उसमें इतना मान कर चलिए कि आठ से दस नंबर तक आपको बढ़ते हुए देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो आठ से दस नंबर आपका बढ़ सकता है अगर आपके शिफ्ट में टफ लेवल के प्रश्न देखने को मिले हैं तो। तो भाई सुनने में यही आया है कि जो जीएस आया था आपका ना, ये थोड़ा सा टफ लेवल का देखने को मिला था, ठीक है। जो आपका जीएस था दोस्तों थोड़ा सा टफ लेवल देखने को मिला था। तो ऐसे में इसका जो कट ऑफ है दोस्तों कितना जा सकता है, तो इसके बारे में आइए बता देते हैं आपको। भाई अगर बात किया जाए इसके कट ऑफ को लेकर, तो यूआर कैटेगरी के लिए आपका जो कट ऑफ जाए जाने वाला है एक सौ चौंतीस से एक सौ अड़तीस तक देखने को मिलने वाला है, ठीक है।
मेरे भाई ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, ये कोई ऑफिशियल कट ऑफ नहीं है, ठीक है। एक दो नंबर आगे पीछे हो सकते हैं दोस्तों, लेकिन इतना मान कर चलिए कि इसका जो कट ऑफ है कुछ इसी प्रकार से आपको देखने को मिलने वाला है। तो यह हो गया भैया यूआर कैटेगरी की। अगर बात करें ओबीसी कैटेगरी की तो इसमें जो कट ऑफ है आपका 130 से 135 तक देखने को मिलने वाला है, ठीक। 130 से 135 तक जा सकता है दोस्तों। अगर वहीं बात करें हम ईडब्ल्यूएस की तो भैया ईडब्ल्यूएस वालों का बता देते हैं, इनका जो कट ऑफ है 128 से 132 तक देखने को मिल सकता है ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ, ठीक है। आइए समझ लेते हैं एससी कैटेगरी में कितना जा सकता है कट ऑफ। अगर बात करें एससी कैटेगरी की तो भैया एससी वालों का कट ऑफ जा सकता है 120 से 125। अगर आपके इतने मार्क्स बन रहे हैं दोस्तों तो टीयर टू के लिए आप एलिजिबल हैं, इतना निश्चिंत हो जाइए आप, ठीक है। और वहीं अगर बात करें एसटी कैटेगरी की तो भैया एसटी कैटेगरी में बन सकता है कट ऑफ 105 से 110 तक आपको देखने को मिल सकता है। तो भाई आपका जो कट ऑफ है कुछ निम्न प्रकार से देखने को मिल सकता है। कि इतने मार्क्स बन रहे हैं दोस्तों तो आप टीयर टू की तैयारी जो है इसे शुरू कर दीजिए, ठीक है। अगर बात करें दोस्तों टीयर वन की रिजल्ट की तो भैया इसका जो रिजल्ट है इसके बारे में आपको बता दें, इसका जो रिजल्ट है दोस्तों पंद्रह सितंबर तक जारी कर दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप देख लीजिएगा आपका जो रिजल्ट है टीयर टू टीयर वन का पंद्रह सितंबर के पहले पहले आपको इसके आधिकारिक वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा, ठीक, पंद्रह सितंबर के पहले पहले। तो भाई कुछ इस तरीके के अपडेट है, उम्मीद करते हैं सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। अगर कुछ आप अगर कुछ डाउट्स है दोस्तों तो आप कमेंट्स करके पूछ लीजिए हमसे, ठीक है। अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दीजिए मेरे भाई, और चैनल पर अगर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। ऐसे अपडेट्स हम आपको देते रहते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।